हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम बेस्ड कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। नाउ सो सबसे पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम, जो कि है हमारा करेक्शन पर based. Now the question is an Invar tape 50 metre in length standardized at 20 centimeter temperature and 10 kg pull is used to measure a baseline. The correction per tape length if at the time of measurement the temperature was 30 degree and the coefficient of linear expansion of the tape was 1 into 10 to the power minus 6 per degree Celsius will be. Now, so question में अपन को डिटरमाइन करना है टेम्परेचर करेक्शन को, ठीक है। नाउ सो टेम्परेचर करेक्शन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सीटी से इसको रिप्रेजेंट करेंगे, ये हो जाएगा एल अल्फा, एल अल्फा है ना टी। नाउ यहाँ पे टी हो जाएगा हमारा एल अल्फा, टी जो है हमारा ये हो जाएगा difference of measured temperature, so temperature at the measurement, और ये हो जाएगा temperature at standardisation. Now L क्या हो जाएगा, एल हो जाएगी हमारी मेजर्ड लेंथ जो हमने यहाँ पर मेजर की, अल्फा हो जाएगा coefficient of thermal expansion. So question में अपन को डेटा गिवन है, सो मेजर्ड लेंथ यहाँ पर हमारी 50 मीटर है। Now alpha, alpha coefficient of thermal expansion 1 into ten to the power minus six per degree Celsius अपन को क्वेश्चन में गिवन है। Now temperature during the measurement ये कितना है, ये 30 डिग्री सेल्सियस है, और टेम्परेचर ड्यूरिंग द स्टैंडर्डाइजेशन ये अपन को क्वेश्चन में 20 डिग्री सेल्सियस दे रखा है। नाउ इसे जब सॉल्व करेंगे फाइनल आंसर निकल के आता है 0.0005 मीटर। नाउ सो अगर आंसर से मैच करें इसको तो ये निकल के आता है हमारा ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाता है। नाउ डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है a rectangular plot of 16 square kilometre in area is shown on a map by a similar rectangular area of 1 centimeter square. RF of the scale to measure a distance of 40 kilometer will be. Now, so second problem को डिस्कस करते हैं यहाँ पर।
ना सो ये जो क्वेश्चन है ये बेसिकली हमारा स्केल से है। तो यहाँ पर अपन को एरिया का आर एफ दे रखा है, वो डायरेक्टली डेटा अपन को गिवन है, वहां से इसको अपन डिटरमाइन कर सकते हैं। और किसी लीनियर लाइन को मेजर करने के लिए आर एफ जो है वो डिटरमाइन करना है अपन को। चलो सो डिटरमाइन करते हैं इसको, है ना। आर एफ क्या हो जाएगा यहाँ पर ना, देखिए अपन को यहाँ पे दे रखा है कि एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है जो कि 16 स्क्वायर किलोमीटर का है, ठीक है। तो 16 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है और मैप पर ये जो एरिया है ये 1 सेंटीमीटर स्क्वायर में रिप्रेजेंट कर रखा है। तो स्केल हमें क्या बताती है, स्केल हम हमें बताती है कि हमारा जो मैप पर एरिया है, है ना, जो कि कितना है 1 सेंटीमीटर स्क्वायर का, ये फील्ड पर कितना है, तो फील्ड पर ये है 16 स्क्वायर किलोमीटर का। नाउ आर एफ क्या होता है, आर एफ एक यूनिट लेस क्वांटिटी होता है। तो अपन को क्या करना है, यहाँ पर दोनों की यूनिट को सेम बना देना है। नाउ चलो, तो ऊपर क्या क्या है, न्यूमरेटर में सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो नीचे भी अपन डिनोमिनेटर में भी क्या करते हैं, सेंटीमीटर स्क्वायर में इसे कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा 1 centimetre square as it is, 16 square kilometre को कन्वर्ट कर लेते हैं सेंटीमीटर स्क्वायर में। नाउ देखिए, तो 16 तो एज इट इज रहा। नाउ स्क्वायर किलोमीटर है, सबसे पहले अपन किलोमीटर को हटाते हैं। जब किलोमीटर हटेगा, देखिए एक किलोमीटर में जब किलोमीटर हटेगा तो कितना हो जाएगा, ten to the power three हो जाएगा। बट ये स्क्वायर किलोमीटर है तो यहाँ पर स्क्वायर लगा देंगे अपन, मल्टीप्लाई बाय। चलो तो अभी किलोमीटर हट गया, अब बचा मीटर स्क्वायर। मीटर स्क्वायर को कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर स्क्वायर में। ना एक मीटर में कितना सेंटीमीटर, तो एक मीटर में 100 सेंटीमीटर। नाउ यहाँ पर क्या है, ये मीटर स्क्वायर है तो ये कितना हो जाएगा, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर है। अभी ये किस में आ गया, ये सेंटीमीटर स्क्वायर में आ गया। सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर कट हो गया। नाउ देखिए ये जो आर एफ निकल के आ जाएगा, ये आर एफ किसके लिए निकल के आ जाएगा, ये आर एफ एरिया का निकल के आएगा। अपन को आर एफ निकालना है क्वेश्चन में किसी लाइन को मेजर करने के लिए, तो इसका क्या कर देते हैं अपन, इसका स्क्वायर रूट कर देते हैं। तो स्क्वायर रूट इसका निकाल लेते हैं हम लोग ना। तो जब फाइनली इसको अपन करेंगे तो ये निकल के आ जाएगा वन बाय, ये निकल के आता है फोर जीरो, है ना। तो आ, कितने जीरो आ जाएंगे यहाँ पर, फाइव टाइम जीरो आ जाएगा। तो one two three four and five, ठीक है। तो इसको एक बार आप सॉल्व कर लीजिएगा। तो ये आर एफ हमारा निकल के आ जाएगा किसी लाइन के लिए। तो फाइनल आंसर जो हो जाएगा ये हमारा वन बाय फोर लाख हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि अगर इसको देखें तो करस्पॉन्डिंग आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी कि क्वेश्चन में जो अपन को बोला है कि अगर 40 किलोमीटर की लाइन को अगर हमें आ, की मेजर करने के लिए स्केल को यूज करना है तो हम इस स्केल को यहाँ पर यूज करेंगे।
डिस्कस करते हैं अपन नेक्स्ट प्रॉब्लम को। सो नाउ नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारा, क्वेश्चन है the magnitude of sag correction during the measurement of length by taping is proportional to. अभी किसके प्रोपोर्शनल है? अगर हम बात करें सेग करेक्शन की, सेग करेक्शन ना, जो सेग करेक्शन है इसको अपन सी एस से रिप्रेजेंट करते हैं। ये निकल के आता है डब्ल्यू एल का square into L divide by 24 into P M का स्क्वायर। नाउ यहाँ पर स्मॉल डब्ल्यू क्या है? स्मॉल डब्ल्यू हो जाता है weight of tape per unit length. Small L क्या हो जाएगा? स्मॉल एल हो जाएगा हमारी टेप की लेंथ। पी एम क्या हो जाएगा? पी एम हो जाएगा पुल ड्यूरिंग दी मेजरमेंट। तो जो पुल हम अप्लाई करेंगे टेप पर ड्यूरिंग द मेजरमेंट, ये हो जाएगा पी एम। सो क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि, अ, जो सेग करेक्शन है, है ना, जो सेग करेक्शन सी है, अ, during the measurement of the length, ये किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, है ना। तो अपन को ये बताना है। तो ये किसके प्रोपोर्शनल हो जा रहा है, देखिए, तो सी एस ये प्रोपोर्शनल हो जा रहा है हमारा ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी में देखिए क्या दे रखा है, square of weight of the tape, है ना, यानी कि यहाँ पर स्मॉल डब्ल्यू की बात कर रखी है, तो ये स्मॉल डब्ल्यू के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो ऑप्शन सी में ये मेंशन कर रखा है square of the weight of the tape in KG per metre run, ठीक है। तो ये स्मॉल, अ, डब्ल्यू जो है वेट के उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, लेंथ के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा और इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा जो पुल यहाँ पर अप्लाई किया जाएगा उसके। तो इसका करेक्ट जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। चलिए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 4। नाउ क्वेश्चन है if the original scale of a native is one is to ten thousand, तो यहाँ पर अपन को ओरिजिनल स्केल दे रखा है one is to ten thousand, ठीक है। तो one is to ten thousand अपन को यहाँ पर ओरिजिनल स्केल दे, दे रखा है। आगे क्वेश्चन है द ग्राउंड रेजोल्यूशन, अपन को ग्राउंड रेजोल्यूशन को डिटरमाइन करना है। Ground resolution, so ground resolution हमें डिटरमाइन करना है। सो, uh, क्वेश्चन है if the original scale of a native is one is to ten thousand, the ground resolution considering that we get nearly 20 lines pair per mm. So यहाँ पर, अ, ये कंसीडर किया जा रहा है कि 20 लाइंस 20 लाइंस हम लोग पर पेयर, 20 लाइंस है ना, पेयर, 20 लाइन पेयर पर एमएम लेकर चल रहे हैं, पर एमएम ना। सो इसके लिए अपन को ये स्केल है, अपन को ग्राउंड रेजोल्यूशन डिटरमाइन करना है और ये कंसीडर करके चलना है कि 20 लाइंस पेयर पर एमएम हम लोग यहाँ पर लेके चल रहे हैं ना। सो देखिए स्केल का क्या मीनिंग होता है, स्केल का ये मीनिंग हो जाता है दैट मींस अगर एक यूनिट हमारे मैप पर है तो करस्पॉन्डिंग 10,000 यूनिट हमारी फील्ड पर निकल के आएगी। यानी कि अगर मैं ऐसे कहूँ इसको कि अगर एक एमएम की लाइन अगर हमारे मैप पर है तो फील्ड पर वो लाइन कितनी होगी, 10,000 एमएम के बराबर ना। सो देखिए, तो ग्राउंड रेजोल्यूशन हमें निकालना है और हमें कहा गया है कि 20 लाइंस पेयर पर एमएम लेकर चलना है। तो हमारे ग्राउंड पर कितना एमएम है, 10,000 एमएम। तो 10,000 एमएम, सो 10,000 एमएम है ना के करस्पॉन्डिंग कितना लेके चल रहे हैं, 20 लाइंस पेयर लेके चल रहे हैं। तो 20 से इसको डिवाइड कर देते हैं। तो फाइनली जब इसे सॉल्व करेंगे है ना, तो ये निकल के आ जाएगा 500। तो 500 एमएम, 500 एमएम या फिर इसको हम लोग लिख सकते हैं 50 सेंटीमीटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये 500 एमएम हो जाएगा या फिर 50 सेंटीमीटर हो जाएगा। ना जो ऑप्शंस दे रखे हैं उन ऑप्शंस में से ये हमारी जो वैल्यू है वो मैच नहीं हो रही है, यानी कि जो ऑप्शंस है उसमें करेक्ट वैल्यू नहीं दी गई है, है ना। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो या तो 500 mm हो जाएगा या 50 सेंटीमीटर हो जाएगा। किसी भी आंसर ऑप्शन से ये मैच नहीं हो रहा है, ठीक है, बट करेक्ट आंसर इसका 500 mm हो जाएगा। Now the next problem is, next जो प्रॉब्लम है वो है if capital L is the length of the chain, capital W is the weight of the chain and capital T is the tension, the sag correction for the chain. So question में अपन को सेग करेक्शन का फॉर्मूला पूछ रखा है। अभी डिस्कस किए थे अपन सेग करेक्शन क्या होता है। सो सेग करेक्शन अपना हो जाता है स्मॉल डब्ल्यू स्मॉल एल का square small L divide by 24 P M का स्क्वायर। नाउ यहाँ पर अपन को क्या दे रखा है, यहाँ पर स्मॉल डब्ल्यू रिप्रेजेंट कर रहा था weight of the tape per unit length. Now अगर इसको टोटल वेट में कन्वर्ट कर लूं तो स्मॉल डब्ल्यू इंटू एल ये कैपिटल uh, क्या हो जाएगा, डब्ल्यू के बराबर हो जाएगा। तो इसका square into L divide by 24 P M का स्क्वायर। नाउ अगर हम इसको मैच करें तो ये मैच हो जाता है हमारे ऑप्शन बी के साथ, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाउ बात करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की। नेक्स्ट प्रॉब्लम है in an inclined terrain if the elevation difference between the two ends of a line is small h and the inclined length of the line is capital L, the correction for the slope. अब स्लोप के लिए करेक्शन पूछ रखा है। करेक्शन फॉर द स्लोप क्या हो जाता है? ये हो जाता है H square by two L. तो जब हमें एलिवेशन डिफरेंस पता हो यानी कि स्मॉल एल पता हो, उस केस में जो स्लोप करेक्शन है वो निकल के आ जाता है H square by two L. तो इसका जो फाइनल आंसर है ये निकल के आ जाता है ऑप्शन डी। तो option D is the correct answer. Now so यहाँ पर हमने, अ, Fundamental of Surveying के बेस पर, अ, कुछ टॉपिक्स पर हमने, अ, मोस्टली यहाँ पर करेक्शंस और जो स्केल है उस पर बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हमने यहाँ पर डिस्कस किया। Thank you.